ओव्यूलेशन के पांच लक्षण। ovulation ke lakshan क्या है? गर्भधारण करने के लिए यह महत्वपूर्ण है कि आप अपने ओवुलेशन के बारे में जानती हों। स्वस्थ बच्चे के लिए ओवुलेशन के समय गर्भवती होना सबसे अच्छा है। ओव्यूलेशन के पांच लक्षण हैं जो हर महिला अपने मासिक धर्म से पहले हर महीने गुजरती हैं। ओव्यूलेशन तब होता है जब अंडाशय में एक अंडा बनता है, जो महिला के फैलोपियन ट्यूब से नीचे जाता है। यह अंडा अब गर्भधारण करने के लिए निषेचन के लिए तैयार है। यदि महिला इस अवधि के दौरान गर्भधारण करने का प्रयास नहीं करती है तो यह अंडा गर्भाशय द्वारा अवशोषित होता है और फिर मासिक धर्म के दौरान बाहर निकल जाता है। जब आप ओवुलेट नहीं कर रही हो तो आपकी ग्रीवा की मांसपेशी चिपचिपी, मलाईदार महसूस हो सकती है। यह भी संभव है कि आप इसे पूरी तरह से महसूस न करें। इस अवधि के दौरान एक महिला का शरीर कई परिवर्तनों से गुजरता है। यह उस महीने का चरम समय है जब एक महिला उपजाऊ होती है और गर्भधारण की योजना बना सकती है। डॉक्टरों का कहना है कि ओव्यूलेशन शुरू करने से पहले पाँच दिन आपके लिए अपने साथी के साथ व्यस्त होने का सबसे अच्छा समय है। इसे उपजाऊ खिड़की के रूप में जाना जाता है। डॉक्टर ओवुलेशन से पहले सेक्स करने की सलाह देते हैं क्योंकि शुक्राणु महिला के शरीर के अंदर कुछ दिनों तक रह सकते हैं और बेहतर होगा कि वह अंडे का इंतजार करें। लेकिन जब आप ओवुलेट कर रही हैं तो आपको इसका पता कैसे चलेगा? इसे पता करने का तरीका बिल्कुल सरल है। ओव्यूलेशन के लक्षण और संकेत जानने के लिए पढ़ें ये लेख। ओवुलेशन कितने दिन तक रहता है? आपके शरीर में सबसे फर्टाइल अवधि ओव्यूलेशन से पाँच दिन पहले शुरू होती है और ओव्यूलेशन के 12 से 48 घंटे बाद समाप्त होती है। ऐसा इसलिए है क्योंकि एक शुक्राणु आपके शरीर में प्रवेश करने के बाद चार माइनस पाँच दिनों तक जीवित रह सकता है, जबकि एक अंडा इसके जारी होने के 12 से 48 घंटे बाद तक ही जीवित रहता है। ओवुलेशन के दौरान गर्भधारण करना आसान और फायदेमंद है। हम आपको कुछ ऐसे संकेत बता रहे हैं जिससे हमें पता चल सकता है कि महिला ओव्यूलेट कर रही है। ओवुलेशन के समय महिलाओं के शरीर में कुछ बदलाव भी होते हैं, जिसके आधार पर प्रजनन के दिनों का अनुमान लगाया जा सकता है। ओवुलेशन के लक्षण में गर्भाशय ग्रीवा की स्थिति बदलती है। जब आप गर्भधारण के लिए तैयार होती हैं, उस समय के दौरान आपका गर्भाशय ग्रीवा ऊपर, नर्म और अधिक खुला होता है। इस समय गर्भाशय ग्रीवा बलगम या योनि स्राव में परिवर्तन होता है। यह ओव्यूलेशन का पहला संकेत है। इस समय के दौरान एस्ट्रोजन के स्तर में वृद्धि होती है और गर्भाशय ग्रीवा का बलगम गाढ़ा हो जाता है। यह अंडे की सफेदी जैसा लग सकता है और शुक्राणु के लिए अच्छा है। आप इस म्यूकस को देख सकती हैं और जान सकती हैं कि क्या आप ओवुलेट कर रही हैं।
इसे अपनी उंगलियों के बीच रखें और देखें कि क्या यह अलग है। परिवर्तन आपके सामान्य ग्रीवा बलगम से काफ़ी अलग होता है। अंडे की रिहाई के लक्षण यौन इच्छा बढ़ जाती है। जब महिलाएँ गर्भधारण के लिए पूरी तरह से तैयार होती हैं, उस समय उनकी यौन इच्छा अपने चरम पर होती है। ओव्यूलेशन से एक या दो दिन पहले उनकी कामेच्छा अपने चरम पर होती है। और अगर आप गर्भवती होना चाहती हैं तो गर्भवती होने का यह सबसे अच्छा समय है। सेक्स ड्राइव में वृद्धि का मुख्य कारण उच्च एस्ट्रोजन के स्तर के कारण ओव्यूलेशन के दौरान आप अधिक मूड में महसूस कर सकती हैं। हालाँकि, सेक्स ड्राइव में वृद्धि महसूस किया जाना पूरी तरह से ओव्यूलेशन के कारण नहीं है। इसी तरह, एक मौका है कि आप बिल्कुल भी सेक्स ड्राइव में वृद्धि महसूस नहीं करती हैं। लेकिन फिर से, इसका मतलब यह नहीं है कि आप ओव्यूलेट नहीं कर रही हैं। ओवुलेशन पीरियड के लक्षण शरीर का तापमान। इस दौरान महिला के शरीर का तापमान अधिक होता है। शरीर के तापमान में मामूली वृद्धि ओव्यूलेशन का संकेत है। इन दिनों शरीर का तापमान अधिक रहता है। कई बार ओव्यूलेशन के बाद भी तापमान अधिक बना रहता है। यही कारण है कि यदि वे डिंबोत्सर्जन कर रही हैं को जांचने के लिए कुछ महिलाएँ अपने शरीर का तापमान लेती हैं। शरीर का तापमान बढ़ना ओव्यूलेशन का एक अजीब प्रभाव है। आप बिस्तर से बाहर आने से पहले हर सुबह अपने शरीर के तापमान की जांच कर सकती हैं और दिन के दौरान शरीर के तापमान के साथ तुलना कर सकती हैं। अगर यह बढ़ गया है तो इसका मतलब है कि आप पीरियड में हैं। अंडा रिलीज होने के लक्षण स्तन नाजुक हो जाते हैं। कुछ महिलाओं में ओव्यूलेशन से पहले स्तन नाजुक हो जाते हैं। यह शरीर में हार्मोन की वृद्धि के कारण होता है। ये हार्मोन इंगित करते हैं कि आप संभावित रूप से गर्भाधान के लिए तैयार हो रही हैं। ओव्यूलेशन और ओव्यूलेशन के आसपास की अवधि तब होती है जब आपके हार्मोन बढ़ते हैं। इस अवधि के दौरान आपको निपल्स और स्तन की संवेदनशीलता और कोमलता का अनुभव होने की संभावना है। यह ओव्यूलेशन तक पहुँचने वाले दिनों में, ओव्यूलेशन के दौरान और इसके समाप्त होने के बाद महसूस किया जा सकता है।
हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।